डियर स्टूडेंट्स, हम बात कर रहे हैं सुपर क्लास टेट्रापोडा की, और सुपर क्लास टेट्रापोडा में हमने एक क्लास, क्लास एम्फीबिया पढ़ ली। आज हम दूसरी class that is class Reptilia की बात करने जा रहे हैं। और रेप्टिलिया बेसिकली एक लैटिन वर्ड, जो लैटिन वर्ड है उसका ये लैटिन वर्ड है रिपेयर, और इसको या तो ये भी बोलते हैं रेप्टम, यहां से लिया गया है। और इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है टू क्रीप और क्रॉल। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि CLASS REPTILIA में कौन से आते हैं? ऐसे एनिमल्स जिनका मोड ऑफ लोकोमोशन कैसा होता है, विद क्रीपिंग और क्रॉलिंग मोड ऑफ लोकोमोशन। तो देखिए, जैसे ही मैंने रेप्टिलिया का नाम लिया तो आपके माइंड में सबसे पहले सांप, स्नेक्स नजर आते हैं, क्योंकि वो रेंगते हैं। तो रेप्टिलिया में रेंगने वाले जीव आते हैं। क्लियर? जैसे एम्फीबिया में ऐसे एनिमल्स आते हैं, ऐसे, अ, एनिमल्स आते हैं जिनके ड्यूअल नेचर ऑफ लाइफ होता है, जो पानी में भी रह सकते हैं और जमीन पर भी रह सकते हैं। तो जहां तक रेप्टिलिया की बात है तो वहां पर ऐसे एनिमल्स आते हैं, ऐसे टेट्रापोड्स आते हैं which have creeping और क्रॉलिंग मोड ऑफ लोकोमोशन, मतलब वो एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं, पर कैसे जाते हैं? क्रीप करके जाते हैं। These are mostly terrestrial. तो ये ज्यादातर कैसे हैं? टेरेस्ट्रियल है, मतलब ये कहां पर? लैंड पर पाए जाते हैं, ठीक है ना, they live on land, तो mostly terrestrial. Clear? And their body is covered with dry and cornified skin. आप ये भी बोल सकते हैं कि body is covered by dry and cornified skin. तो इनकी बॉडी जो होती है, इनकी स्किन जो होती है वो ड्राई होती है। देखिए, अगर फ्रॉग की हम बात कर रहे थे, वहां पे स्किन मॉइस्ट होती है, क्योंकि वहां पे स्किन जो है रेस्पिरेशन में भी मदद करती है। पर इनकी जो बॉडी होती है, इनकी जो स्किन होती है वो ड्राई होती है और कॉर्निफाइड होती है।
And they have epidermal scales. This is important. इनकी स्केल्स कैसी होती है? एपिडर्मल स्केल्स, या तो एपिडर्मल स्केल्स होती है या स्क्यूट्स होते हैं। देखिए एक नई टर्म आपके लिए और, स्केल तो आपने सुना, स्केल कहां पे सुना आपने? पहले तो आपने पाइसिस में सुनी। अगर आपने, अ, कार्टिलेजिनस फिश की बात की तो वहां पर थी प्लेकॉइड स्केल्स जो कि टीथ भी बनाती थी। और जब हम बात कर रहे थे ऑस्टिकथाइस की, बोनी फिश की, तो वहां पर थी साइक्लोइड और टीनोइड टाइप स्केल्स। फिर आप आगे एम्फीबिया में, तो एम्फीबिया की बॉडी जो थी वो स-, उसमें जो स्किन थी वो मॉइस्ट स्किन थी और विदाउट स्केल्स, वहां पे स्केल नहीं थी। पर यहाँ पे या तो बॉडी जो है वो स्केल से कवर्ड होगी या स्क्यूट से होगी। तो अगर जैसे हम टर्टल की बात करें तो वहां पे आपने देखा स्केल से बड़े-बड़े स्ट्रक्चर्स होते हैं, these are known as scutes. तो वहां पे स्क्यूट्स होती हैं, या तो क्या, क्या मिलेगी आपको इनकी बॉडी में, एपिडर्मल स्केल्स मिलेंगे या स्क्यूट्स मिलेंगे। अब अगर हम इनमें देखें तो they do not have external ear opening, they do not have external ear openings. जैसे हमारे में कान की ओपनिंग्स होती है, इनमें नहीं होती। इनमें भी क्या होता है, टिम्पेनम रिप्रेजेंट्स the ear. जैसे फ्रॉग के केस में भी टिम्पेनम ईयर को रिप्रेजेंट करता है, इनके केस में भी जो ईयर को रिप्रेजेंट करता है वो कौन होता है, वो टिम्पेनम होता है। That is tympanum represents the ear. अब इनमें क्या होता है, लिम्स आर यूजुअली एब्सेंट, पर ऐसा भी नहीं कि बिल्कुल एब्सेंट होते हैं। लिम्स जो होते हैं वो स्नेक्स में एब्सेंट होते हैं, लेकिन अगर लिजर्ड्स की हम बात करें तो वहां पे प्रेजेंट होते हैं। तो इसमें आप ऐसा लिख सकते हैं कि limbs when present, clear, are two pairs. तो ये तो मैंने आपको पहले ही बताया कि इसलिए इनको टेट्रापोडा बोलते हैं। Tetrapoda means four limbs, that is two pairs of limbs. तो लिम्स स्नेक्स के केस में एब्सेंट होते हैं, पर जब प्रेजेंट होते हैं, जैसे लिजर्ड में प्रेजेंट होते हैं, तो वहां पर कितने पेयर्स होंगे, two pairs, four limbs and, uh, hind limbs. अब देखिए हार्ट की जब हम बात करने जा रहे हैं तो हार्ट एम्फीबियन के केस में कितना चैम्बर्ड था, थ्री चैम्बर्ड। तो यहां भी हार्ट जो है थ्री चैम्बर्ड है, बट इन क्रोकोडाइल्स, तो देखिए ये क्वेश्चन बन गया आपका, इट इज फोर चैम्बर्ड। तो आपसे अगर क्वेश्चन पूछिए कि बताइए ऐसे रेप्टाइल्स के बारे में जिनमें फोर चैम्बर्ड हार्ट होता है, तो आप एकदम बोलेंगे कि crocodiles have four chambered heart, otherwise these have reptiles have usually three chambered heart.
Snakes as well as lizards they shed their scales as skin cast. आपने देखा कि ये क्या निकालते हैं, स्किन कास्ट निकालते हैं। आपने देखा होगा कि सांप कई बार अपनी स्किन छोड़ जाता है तो उस स्किन को, उसको बोलते हैं स्किन कास्ट। तो ये क्या करते हैं, अ, snakes and lizards shed their scales as skin cast. Clear? तो ये एक यूनिक कैरेक्टरिस्टिक है कि अपनी केंचुड़ी छोड़ जाते हैं। मतलब सांप आपको ऐसा कि उसके साइज का भी आप जजमेंट कर सकते हैं कि कितना बड़ा साइज है, किस तरह की उसमें स्केल्स है, क्योंकि वो पूरी की पूरी उस, अ, स्किन, अ, कास्ट में ये चीजें नजर आ जाती है। तो ये भी एक यूनिक कैरेक्टरिस्टिक फीचर है कि अगर लिजर्ड्स और स्नेक्स की हम बात करें तो वो क्या कर देते हैं, वो अपनी स्केल्स को क्या कर देते हैं, वो छोड़ देते हैं एज स्किन कास्ट। अब हम फर्टिलाइजेशन की अगर हम बात करें तो उससे पहले हमें ये कहना पड़ेगा कि सेक्सेस कैसे होते हैं। तो sexes are separate, mean male and female are different, but fertilization is internal. तो they have internal fertilization. Clear? Sexes are separate but the fertilization is internal. These are oviparous. Oviparous आपको होता है, सांप के वैसे भी अंडे होते हैं, तो ओवीपेरस मींस एग लेइंग। और इंटरनल फर्टिलाइजेशन का क्या मतलब होता है कि बॉडी के अंदर होती है, फीमेल की बॉडी के अंदर होती है fertilization. And the development is direct. तो डायरेक्ट डेवलपमेंट का मतलब क्या हुआ? डायरेक्ट डेवलपमेंट का मतलब होता है विदाउट एनी लार्वल स्टेज, तो कोई लार्वा नहीं बनेगा। जैसे फ्रॉग के केस में इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होती है क्योंकि वहाँ पे टेडपोल, अ, लार्वा बनता है, यहाँ पे कोई लार्वा नहीं। आपने नहीं ऐसा कभी देखा होगा कि कोबरा का कोई लार्वा बन गया या पाइथन का कोई लार्वा बन गया एग से, वहाँ सीधा एग से स्नेक्स निकलेंगे। क्लियर? तो यहाँ पे डेवलपमेंट कैसी होती है, डायरेक्ट होती है। तो देखिए सबसे पहले मैं रिवीजन की ओर चलता हूँ कि एग्जाम्पल से पहले कुछ एग्जाम्पल आपके माइंड में पहले आ रहे हैं। CLASS REPTILIA is a class under super class Tetrapoda, and Tetrapoda means the vertebrates having two pairs of limbs, that is four limbs and hind limbs. And this word has been derived from a Latin word rapere or raptum, which means to creep or cra-, crawl. That's why Reptilia include the animals with creeping or crawling mode of locomotion. Most of them, they are terrestrial, that is they live on land, and their body is covered by dry and cornified skin.
Epidermal skin, epidermal scales or scutes are present, but they do not have external ear opening. Only tympanum represents the ear. Limbs, when present, are two pairs and the heart is usually three chambered, but in case of crocodile it is four chambered. Snakes and lizards shed their scales as skin cast, and, uh, while talking about their reproduction, the sexes are separate, having internal fertilization, and they are oviparous with direct development. तो ये CLASS REPTILIA थी। अब हम चलते हैं एग्जाम्पल्स की ओर। तो जब हम एग्जाम्पल की बात करेंगे तो इसके बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल्स हैं। और एक और चीज आपके लिए मैं बता दूं कि जब आप एग्जाम्पल की बात करें तो आप उनके कॉमन नाम भी याद रखें और साइंटिफिक नाम भी याद रखें, क्योंकि कई बार आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा which of the following is not a reptile. अब क्या होगा, आपको उसका कॉमन नाम तो पता होगा पर साइंटिफिक नाम पता नहीं होगा, तो आप उसका आंसर नहीं कर सकते। जैसे मैं यहां आपसे पूछूं कि which of the following is a, uh, reptile, तो मैं ऐसे, अ, ऑप्शन दूंगा नजा, वनगेरस, अ, कैलोटिस, अ, टेस्ट्यूडो। तो इस तरह के जब मैं एग्जांपल दूंगा तो आप, अ, फिर कंफ्यूज हो जाएंगे। तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपको कॉमन नाम और साइंटिफिक नेम दोनों याद करना है। तो सबसे पहले हम चलते हैं चिलोन। चिलोन जो होता है ये टर्टल होता है, तो टर्टल को चिलोन कहा जाता है। तो ये एक रेप्टाइल है। तो अब आप समझ सकते हैं कि टर्टल जो होते हैं वो रेप्टाइल्स होते हैं। दूसरे एग्जाम्पल की हम बात करते हैं तो टेस्ट्यूडो। तो देखिए ये भी हम एक लेक्चर में अलग से करेंगे, पर आ, आपके कि टर्टल और टॉर्टोइज में क्या डिफरेंस होता है। तो testudo is a tortoise, clear. तो एक टर्टल बोला मैंने, लेकिन टर्टल में चिलोन है और टेस्ट्यूडो क्या है, it is a tortoise. Next है chameleon, C H A M E L E O N, chameleon. Chameleon क्या हो गया, ट्री लिजर्ड। ट्री लिजर्ड, गिरगिट भी कहते हैं इसे, ट्री लिजर्ड। और कैलोटिस, कैलोटिस जो होती है ये गार्डन लिजर्ड होती है। तो देखिए ये भी इंपॉर्टेंट है कि आपसे क्या पूछा है, क्या आपसे ट्री लिजर्ड पूछा हुआ है या आपसे गार्डन लिजर्ड पूछा हुआ। अगर ट्री लिजर्ड की बात है तो कैमलियन है, और अगर गार्डन लिजर्ड की बात है तो वो कौन सा आ गया हमारे पास, वो कैलोटिस है। क्रोकोडाइलस, तो इसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, नाम से भी पता लग रहा है क्रोकोडाइलस। क्रोकोडाइलस मीन्स क्रोकोडाइल, और क्रोकोडाइल की कैरेक्टरिस्टिक फीचर मैंने आपको बता दी, they have four chambered heart.
एलिगेटर, ये वही इसका साइंटिफिक नाम है और कॉमन नाम भी इसका एलिगेटर ही है। स्पेलिंग भी सेम है, कोई इसमें कोई चेंज नहीं है, A double L I G A T O R, alligator. Alligator के बाद हेमीडैक्टाइलस। अब देखिए यहाँ आपको इस तरह का क्वेश्चन भी आ सकता है कि कौन सी लिजर्ड नहीं है। तो देखिए तीन लिजर्ड मैंने आपको बताई अभी, कौन कौन सी। पहली बताई आपको tree lizard, that is chameleon. दूसरी बताई garden lizard, that is Calotes. अब तीसरी बता रहा हूँ मैं हेमीडैक्टाइलस, जिसे क्या कहा जाता है, वॉल लिजर्ड कहा जाता है। तो देखिए ये भी एक अच्छा क्वेश्चन हो सकता है कि which of the following is not a lizard. तो अगर लिजर्ड के नहीं तो इसमें बीच में मैं आ, जैसे ऑप्शन डाल सकता हूं कि मान लिया जाए हमने एलिगेटर डाल दिया या क्रोकोडाइलस डाल दिया या कोई और चीज डाल दी, तो इस तरह से आपको ये पता होना चाहिए। तो देखिए फिर रिपीट कर रहा हूं, chameleon tree lizard, Calotes garden lizard and Hemidactylus wall lizard. तो और चिलोन टर्टल होता है, टेस्ट्यूडो जो होता है वो टॉर्टोइज होता है, क्रोकोडाइलस क्रोकोडाइल होता है, एलिगेटर एलिगेटर ही होता है। अब हम पॉइजनस स्नेक की अगर बात करें तो पॉइजनस की स्नेक में कौन कौन सी रेप्टाइल के अंदर आते हैं। तो स्नेक्स आपको होता है रेप्टाइल के अंदर ही आते हैं। तो सबसे पहले पॉइजनस स्नेक्स, पॉइजनस स्नेक्स में बहुत ही important example that is Naja, N A J A, it is cobra. तो कोबरा को नजा कहते हैं। दूसरा Bungarus, B A N G A R U S, Bungarus. Bungarus जो होता है ये एक और खतरनाक सांप होता है जिसे क्रेट के नाम से जाना जाता है। And lastly it is Vipera. तो वाइपरा के नाम से पता लग रहा है कि वाइपर, जैसे पिट वाइपर होते हैं, तो इट इज वाइपर. क्लियर. तो देखिए हमने किया CLASS REPTILIA, जिसके एग्जाम्पल्स की हम, हम बात कर रहे हैं। तो एग्जाम्पल में लास्टली मैं आपको बता दूँ कि रेंगने वाले जीवों में रेप्टाइल्स में चिलोन टर्टल है, टेस्टिडो टॉर्टोइज है, कैमलियन ट्री लिजर्ड है, कैलोटिस गार्डन लिजर्ड है, हेमीडैक्टाइलस वॉल लिजर्ड है, क्रोकोडाइलस क्रोकोडाइल है, एलिगेटर, एलिगेटर है, और जो पॉइजनस स्नेक्स है उनमें कोबरा, वनगेरस और क्रेट। तो को, कोबरा को नजा कहते हैं, वनगेरस जो होता है वो क्रेट कहलाता है, और वाइपरा, वो वाइपरा क्या होता है, वाइपर होता है। तो इस तरह से आपकी स्क्रीन पे जैसे जैसे मैं नाम ले रहा हूं आपकी स्क्रीन पे ये आपको दिख रहे हैं। तो इसके बाद हम बात करेंगे अगली क्लास की, जो सेकंड लास्ट क्लास है, दैट इज क्लास एव्स, जिसमें बर्ड्स आएँगे, और इसके बाद एक और क्लास हमारे पास बचेगी दैट इज क्लास मेमेलिया। तो इस तरह से हमारे पास ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। Thank you very much.